दोस्तों, एक इंटरनल सर्वे ने नरेंद्र मोदी और अमित शाह की फिर से नींदें उड़ा दी है। अमित शाह और नरेंद्र मोदी अपने बलबूते पर 2024 का चुनाव जीत ही नहीं सकते। अब 2024 में 272 का आंकड़ा, जो कि जादुई आंकड़ा है, जिन्हें आप कह सकते हैं कि पार करने से सरकार बनती है, वो 272 सीटें भी भारतीय जनता पार्टी गिन गिन कर भी जुटा नहीं पा रही है। और सबसे बड़ी बात कि उसके लिए वजह खुद नरेंद्र मोदी है। जैसा कि आरएसएस ने पहले ही कहा था कि अगर सिर्फ मोदी के चेहरे पर 2024 का चुनाव लड़ा जाए तो ये तय मानिए कि भारतीय जनता पार्टी बहुमत के साथ तो सरकार नहीं बना पाएगी। और अब जो इंटरनल सर्वे सामने आया है उसके जरिए ये पता लगाया गया कि अब 272 के भी लाले पड़ गए। 272 के लिए जहां नरेंद्र मोदी को दरबदर भटकना पड़ रहा है, वहीं रामलीला मैदान में विपक्ष जिस तरह से इकट्ठा होकर के नरेंद्र मोदी को सीधे तौर पर चुनौती दे दिया है, उसके आगे अब मोदी जी को कहीं घुटने टेकने ना पड़ जाए। जो हर मंच पर मोदी जी कह रहे हैं कि तीसरी बार मैं प्रधानमंत्री बनूंगा और लाल किले से झंडा फहराऊंगा, तीसरे बार मैं प्रधानमंत्री बनूंगा तो मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा, वो सब दावे कहीं ना कहीं आप ये कह सकते हैं कि वो सारे दावों का पोल दोस्तों इस इंटरनल सर्वे में है। दोस्तों मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगी कि नरेंद्र मोदी को सीधा सीधा मैं कह सकती हूं कि सीधा सीधा 42 सीटों का नुकसान होने जा रहा है। 272 नहीं, नरेंद्र मोदी की पार्टी भारतीय जनता पार्टी 251 सीटों तक, सिर्फ एक पूरा मार्जिन अगर लेके चले तो 251 सीटों तक सिमट सकती है। यानी जादुई आंकड़ा लोकसभा में सरकार बनाने के लिए, देश में सरकार बनाने के लिए लोकसभा चुनाव में 251 पर भारतीय जनता पार्टी की रथ जो है, मोदी का जो रथ है वो थम सकता है। बताएंगे आगे आपको इंटरनल सर्वे में क्या पाया गया और इसके पीछे वजह कौन है, आरएसएस ने किसे इसके लिए दोषी ठहराया। तो वीडियो को पूरा जानने के लिए अंत तक देखिएगा। लेकिन पहले आपसे अपील करूंगी कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए।
DeshNeeti, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया कि दो सौ बहत्तर, 272 का जादुई आंकड़ा पार करना अब नरेंद्र मोदी के लिए सबसे बड़ी चुनौती बन गई है। 400 पार, 370 पार तो छोड़ दीजिए, मोदी जी अगर 272 इस बार क्रॉस करके दिखाते हैं तो इसे उनकी बड़ी उपलब्धि के तौर पर देखा जाएगा। ये मैं नहीं कह रही हूं, ये रिपोर्ट और एक्सपर्ट्स कह रहे हैं। पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स का मानना है कि नरेंद्र मोदी अगर 2024 चुनाव में 272 भी पार कर दे तो ये माना जाएगा ये नरेंद्र मोदी की बड़ी उपलब्धि है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जो सिर्फ एक फेस पर, एक चेहरे पर आधारित है, उस पार्टी को बड़ा नुकसान नरेंद्र मोदी पहुंचा रहे हैं। बताएंगे पूरा माजरा, मामला क्या है, लेकिन सबसे पहले आपको बता दें कि तीन राज्य में तीन राज्य में फिर से भारतीय जनता पार्टी को झटका लगा है और उन राज्य में लगा है जहां 2019 चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने क्लीन स्वीप की थी। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अरविंद केजरीवाल को तिहाड़ जेल भेजा गया। 19 अप्रैल से चुनाव शुरू है और 15 अप्रैल तक 15 अप्रैल तक तिहाड़ जेल में केजरीवाल को रखा जाएगा। एक तरफ दो सिटिंग सीएम की गिरफ्तारी, अरविंद केजरीवाल और हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी ने देश में तहलका मचा दिया है और इसका सबसे ज्यादा नुकसान किसी और को नहीं, सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी को उठाना पड़ेगा। आपको मैं बता दूं, एक तरफ इलेक्टोरल बॉन्ड एक सबसे बड़ा मुद्दा है चुनाव से बिल्कुल ठीक पहले पहले इलेक्टोरल बॉन्ड का इस तरह से खुलना नरेंद्र मोदी के मोदी को लेकर के और कॉरपोरेट लॉबी के साथ उनका जो कनेक्शन है, जो रिश्ता है, जो नेक्सस काम कर रहा है कॉरपोरेट लॉबी और सरकार के बीच, उसका तो खुलासा हो गया है। और उसी के चलते अब जनता, समझदार जनता समझ रही है कि वोट किसे करना है और उसके बाद विपक्ष सवाल ना उठा सके, इसके लिए सिटिंग सीएम अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी ने मोदी के नाक में दम कर रखा है। ये ये मोदी के लिए बड़ा महंगा साबित हो गया है। दोस्तों, बीजेपी के इंटरनल जो रिपोर्ट है, उस रिपोर्ट के मुताबिक मोदी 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 की अगर बात की जाए तो 272 का भी आंकड़ा मोदी इस बार क्रॉस नहीं कर सकते। भारतीय जनता पार्टी 543 लोकसभा की जो सीटें हैं उनमें से भारतीय जनता पार्टी के पास दो सौ तिरानवे सीटें हैं। 293 टू 295 सीट्स जो है बीजेपी के पास है और उनमें से उनमें से दोस्तों इक्यावन से 50 सीटें, 50 से इक्यावन सीटें, 50 से 55 सीटों का धक्का जो है भारतीय जनता पार्टी को इस इंटरनल सर्वे में लगा है। इसमें कौन-कौन से राज्य हैं बताएंगे आगे आपको कि इस असेसमेंट रिपोर्ट के जरिए आपको मैं बताऊंगी कि किस तरह से राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी का सूपड़ा साफ हो सकता है। आप कहेंगे राजस्थान में तो बहुमत के साथ विधानसभा का चुनाव भारतीय जनता पार्टी जीती है और सरकार बनाई है, ऐसे में राजस्थान में झटका कैसे लग सकता है, बताएंगे धीरे धीरे वो भी आपको। दोस्तों, सबसे पहले मैं बता दूं कि उत्तर प्रदेश को छोड़ दीजिए, जबकि उत्तर प्रदेश में भी कम से कम 15 से 25 सीटें, 15 से 25 के बीच अगर 20 सीटें ले ले तो 20 सीटों का नुकसान भारतीय जनता पार्टी को यूपी में हो सकता है। उसके बाद भी सबसे बड़ा राज्य जो है यूपी है, उत्तर प्रदेश के 80 सीटें, गुजरात को और मध्य प्रदेश को अगर छोड़ दिया जाए तो बाकी बाकी हर एक राज्य में भारतीय जनता पार्टी को, नरेंद्र मोदी को, शाह को कड़ी मेहनत करनी पड़ रही है। कड़ी मेहनत मतलब किस तरह की मेहनत आप समझ रहे होंगे, तभी हेमंत सोरेन जो है वो जेल में है, तभी जो है आ, संजय सिंह जेल में है, तभी केजरीवाल जेल में है और जेल से ही वो चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि आप सोचिए ना, 19 अप्रैल को चुनाव शुरू होने जा रहा है और 15 अप्रैल तक वो तिहाड़ जेल में रहेंगे। अब मैं आपको बता दूं दोस्तों, आरएसएस ने यानी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, जिसका राजनीतिक शाखा भारतीय जनता पार्टी है, उस आरएसएस ने यह साफ कर दिया था कुछ समय पहले ही इस पूरे माहौल को देखते हुए कि भारतीय जनता पार्टी ने पिछले 10 साल में ऐसा कुछ भी नहीं किया है और खासकर पिछले 5 सालों में ऐसा कुछ भी नहीं किया है जिसके बलबूते पर वो जनता के पास जाए और जनता उसे खुशी-खुशी वोट दे दे। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी अगर नरेंद्र मोदी के चेहरे पर और हिंदुत्व के मुद्दे पर चुनाव लड़ती है तो बुरी तरह से हारेगी, कम से कम मेजॉरिटी के साथ चुनाव तो नहीं जीत सकती। ये बात मैं नहीं कह रही हूं, ये बात खुद आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत और आरएसएस की ओर से कहा गया था और यही हो रहा है दोस्तों। एक पार्टी जिस तरह से एक चेहरे पर चुनाव लड़ने की प्रयास में फिर से जुटी हुई है, उसके चलते उसे मुंह के बल गिरना पड़ेगा। अब बात करते हैं, जैसे मैंने आपसे कहा कि एक्सपर्ट्स का कहना है कि अगर सर्जिकल स्ट्राइक, अभी जो कुछ समय बचा हुआ है इस बीच अगर सर्जिकल स्ट्राइक जैसा कोई बड़ा कांड ना हो जाए, कुछ बड़ा मोदी जी ना कर दे, तो 272 का जादुई आंकड़ा क्रॉस करना मतलब मोदी जी के लिए मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। अगर अभी चुनाव हो जाए तो नरेंद्र मोदी की जो पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, वो 272 का जादुई आंकड़ा भी क्रॉस नहीं कर पाएगी। ये मैं नहीं, एक्सपर्ट्स कह रहे हैं, क्योंकि असेसमेंट रिपोर्ट और इंटरनल रिपोर्ट से यही पता चल रहा है। अब बात दोस्तों करते हैं राजस्थान की। राजस्थान में कुल 25 सीटें हैं लोकसभा के। हरियाणा की बात करें तो हरियाणा में 10 सीटें हैं और दिल्ली में 7 सीटें हैं। कुल मिलाकर के 42 सीटें हैं और इन 42 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी को एक 440 वोल्ट का झटका लग सकता है। और अगर इन 42 सीटों में भारतीय जनता पार्टी को नुकसान हो जाए, जो कि भारतीय जनता पार्टी का ही गढ़ रहा है, तो भारतीय जनता पार्टी 272 का जादुई आंकड़ा तो किसी भी सूरत पे अचीव नहीं कर पाएगी। दोस्तों अब राजस्थान की बात करते हैं। राजस्थान की 25 सीटें सबसे ज्यादा अंडर क्वेश्चन है। मैं आपको बताऊंगी कि राजस्थान की 11 सीटें ऐसी हैं, 11 सीटें ऐसी हैं जहां भारतीय जनता पार्टी चुनाव हारने जा रही है। 11 सीटों की अगर समीकरण की बात की जाए, इसमें ओम बिरला, जी हां, लोकसभा स्पीकर ओम बिरला का जो सीट है कोटा से, वो भी इस बार दांव पर है, वहां पर भी पेच फंसा हुआ है। ओम बिरला कोटा से जो चुनाव लड़ते आए हैं, जो सांसद हैं, वो कोटा से इस बार चुनाव हार सकते हैं। ऐसा ही इंटरनल और असेसमेंट रिपोर्ट में सामने आया है कि 25 में से 11 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी राजस्थान में हार हार सकती है, हारने जा रही है अगर अभी चुनाव हो जाए। और उनमें जो कोटा सबसे बड़ा क्षेत्र है जहां से ओम बिरला सांसद है, उनका उनका पत्ता इस बार कट सकता है।
दोस्तों, वहीं पर आप कहेंगे कि भारतीय जनता पार्टी ने तो बहुत अच्छा प्रदर्शन किया असेंबली इलेक्शन में, स्टेट इलेक्शन में, विधानसभा में। तो मैं आपको बता दूं कि जिन 11 सीटों की बात हो रही है ना, जिन 11 25 में से 11 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी को नुकसान हो रहा है, वहां पर जनता जो है वो सत्ता के खिलाफ नजर आ रही है। उन 11 सीटों में उन 11 सीटों में वोट परसेंटेज की बात की जाए, क्योंकि सिर्फ सीटों की बात नहीं हो सकती, वोट परसेंटेज की बात की जाए तो कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी से 100 किलोमीटर आगे है। उन 11 सीटों की अगर बात करें तो कांग्रेस वहां पर वोट परसेंटेज में सबसे आगे है और भारतीय जनता पार्टी का उन 11 सीटों पर वोट परसेंटेज बहुत ही कम है। यानी बुरी तरह बुरा प्रदर्शन भारतीय जनता पार्टी ने उन 11 सीटों पर अगर विधानसभा की वोट परसेंटेज के साथ तुलना की जाए तो बहुत ही खराब प्रदर्शन किया। ऐसे में 25 में से 11 सीटें भारतीय जनता पार्टी के हाथ से राजस्थान में जा सकती है और ऊपर से ओम बिरला भी इस बार सांसद ना भी बन सकते हैं, चुनाव ना भी जीत सकते हैं। ऐसा ही कहा गया है इंटरनल रिपोर्ट में कि कोटा का जो सीट है, जो ओम बिरला का सीट है, वो इस बार भारतीय जनता पार्टी गंवाने जा रही है। दोस्तों, वहीं अगर हरियाणा की 10 सीटों की बात की जाए, जिस तरह से जिस तरह से दुष्यंत चौटाला ने नरेंद्र मोदी की पार्टी के साथ गठबंधन तोड़ा है और जिस तरह से मनोहर लाल खट्टर को नरेंद्र मोदी ने हटा किया, माने हटाया, चुनाव से महज 2 महीने पहले मनोहर लाल खट्टर को हटाना, एक सिटिंग सीएम को हटाना, ये दिखाता है कि हरियाणा में कुछ ठीक नहीं है। ये दिखाता है कि दुष्यंत चौटाला को मनोहर लाल खट्टर मना नहीं पाए। ये दिखाता है कि मनोहर लाल खट्टर के कामकाज से आला कमान खुश नहीं है और आला कमान के पास ये संदेश है, उन्हें ये अंदेशा दिया गया है, ये एक तरह से आप कह सकते हैं कि चेतावनी दी गई है कि अगर मनोहर लाल खट्टर वहां पर बने रहे हरियाणा सीएम के तौर पर, अगर वो हरियाणा के सीएम रहे तो भारतीय जनता पार्टी के लिए लोकसभा जीतना, लोकसभा की 10 में से 10 सीटों पर इस बार क्लीन स्वीप करना, जैसे 2019 में उन्होंने भारतीय जनता पार्टी ने किया था, वो क्लीन स्वीप इस बार नहीं हो सकता। ऊपर से किसान आंदोलन में सबसे ज्यादा हरियाणा के जाट और पंजाबी हैं और दूसरी बात, हरियाणा के महिला पहलवानों के साथ जो अत्याचार किया गया है, उन्हें जिस तरह से नाइंसाफ की ओर धकेला गया है, उसे देखते हुए हरियाणा के जाट समाज और हरियाणा समाज खुद भारतीय जनता पार्टी से परेशान है, नाराज है। इसीलिए एकदम इन मौके पर सरकार, एक जो सरकार चुनी हुई सरकार चल रही थी, वो सरकार के लिए गठबंधन तोड़ना, दुष्यंत चौटाला डिप्टी सीएम का इस्तीफा देना, ये काफी कुछ, और सबसे बड़ी बात सीएम को हटाना, ये दिखाता है कि हरियाणा में 10 सीटों पर दांव पेच फंसा हुआ है।
दोस्तों, वहीं अगर दिल्ली की बात की जाए, दिल्ली में कुल सात लोकसभा सीटें हैं। सात लोकसभा सीटों पर अगर बात करें तो माना यह जा रहा था कि भारतीय जनता पार्टी यहां यहां पर जो है पांच से छह सीटें पिछली बार की तरह आराम से जीत जाएगी, लेकिन केजरीवाल की गिरफ्तारी ने पूरे के पूरे शहर को ही एक डिफरेंट जोन में डाल दिया। आम जनता भी मैं भी केजरीवाल के साथ हूं इस नारे के साथ सड़कों पर उतर रही है और नरेंद्र मोदी को ललकारती हुई जनता दिल्ली के सड़कों पर नजर आ रही है। और उन्होंने ये साफ कर दिया, पब्लिक ओपिनियन को देखा जाए, पब्लिक रिव्यू को देखा जाए तो वो केजरीवाल के साथ है। यानी केजरीवाल की गिरफ्तारी ने भारतीय जनता पार्टी 2024 चुनाव में सात सीटों की अगर बात करें, दिल्ली की बात की जाए तो सात में से सात सीटों पर चुनाव हारने जा रही है। इसका मोहर, इसका ठप्पा लग चुका है दोस्तों, क्योंकि केजरीवाल की गिरफ्तारी के साथ साथ जिस तरह से गौतम गंभीर को हटाया गया, जिस तरह से मीनाक्षी लेखी को हटाया गया, जिस तरह से हर्षवर्धन को हटाया गया, अगर हम चांदनी चौक लोकसभा सीट की बात करें तो ऐसे तमाम तमाम और सबसे बड़ी बात पंजाबी सिंगर को हटाया गया, ये दिखाता है कि इन चार सांसदों से भारतीय जनता पार्टी के आला कमान खुश नहीं थे। यानी इन सांसदों ने पिछले पांच सालों में कोई काम नहीं किया, इसीलिए दोबारा इन्हें मौका भारतीय जनता पार्टी ने खुद नहीं दी। अब ऐसे में आप खुद सोचिए कि जनता तो अच्छे से जानती होंगी कि किसने कितना काम किया। ऐसे में नए कैंडिडेट पर क्या वो भरोसा कर पाएंगे या भरोसा वो फिर एक बार arvindkejriwal की पार्टी आम आदमी पर, आम आदमी पार्टी पर जताएंगी, वो भी तब जब आम आदमी पार्टी के मुखिया को, जब सिटिंग सीएम को जेल में डाला गया हो। ऐसे में दिल्ली की सात सीटें, हरियाणा की दस सीटें और साथ ही साथ सबसे बड़ी बात अगर बात करें तो राजस्थान की पच्चीस सीटें, यहां पर भारतीय जनता पार्टी के लिए जीत पाना और 2019 के रिजल्ट को दोहराना असंभव ही नहीं, एक तरह से आप कह सकते हैं असंभव है, नामुमकिन है। अब ऐसे में आप अपनी एक्सपर्ट राय जो है, आप में से बहुत लोग होंगे और हमारा देश जो है वो चुनाव के लिए जाना जाता है। हमारे देश में चुनाव जो है सबसे बड़ा पर्व होता है। इस पर्व में सिर्फ राजनेता नहीं, आम जनता भी हिस्सेदारी लेते हैं। ऐसे में आप हमें बताइए, आपको क्या लगता है, एक आपकी एक्सपर्टी के मुताबिक क्या इस बार 2024 चुनाव में वाकई नरेंद्र मोदी के लिए दो सौ बहत्तर का आंकड़ा जुटाना नामुमकिन है? आप अपनी राय कमेंट कर हमारे साथ शेयर करें। बाकी आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगी, बार-बार अनुरोध कर रही हूं कि वीडियो देखने के बाद जरूर वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशन के लिए जो बेल आइकन है उसे दबाएं ताकि कोई भी खबर से आप बेखबर ना रहे और देशनीति भी निडर और निष्पक्ष होकर आप तक सच्ची खबरें पहुंचा सके। बहुत-बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।